नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही यूट्यूब चैनल LNMU CAFE में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के पार्ट वन के बारे में। दोस्तों ये वीडियो डिग्री वन के उन छात्रों के लिए है जो सब्सिडरी में Political Science रखे हैं। इस वीडियो में मैं आपको Political Science के कुछ इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताऊंगा जो आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र के मसीहा के रूप में जाना जाता है। तो रूसो, रूसो जो है प्रत्यक्ष लोकतंत्र के मसीहा के रूप में जाना जाता है। सेकेंड क्वेश्चन, ग्रीक भाषा में डेमोक्रेसी के समकक्ष शब्द का अर्थ है। तो इसका आंसर है जनता की शक्ति। तो दोस्तों ग्रीक भाषा में डेमोक्रेसी के समकक्ष शब्द का अर्थ है जनता की शक्ति। क्वेश्चन नंबर थर्ड, किसने कहा था प्रजातंत्र जनता की, जनता के द्वारा और जनता के लिए सरकार है? तो अब्राहम लिंकन। अब्राहम लिंकन ने कहा था प्रजातंत्र जो है जनता की, जनता के द्वारा और जनता के लिए सरकार है। ये अब्राहम लिंकन ने कहा था। क्वेश्चन नंबर फोर, किसने कहा था राज्य परिवार का विस्तार है? तो अरस्तु ने कहा था। अरस्तु ने कहा था राज्य जो है परिवार का विस्तार है। क्वेश्चन नंबर फाइव, आधुनिक संदर्भ में राज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो मैकियावेली। आधुनिक संदर्भ में राज्य शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम मैकियावेली ने किया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न में से किस विचारक ने राज्य को प्राकृतिक बताया? तो अरस्तु। अरस्तु ने राज्य को प्राकृतिक बताया। क्वेश्चन नंबर सेवन, आस्टिन का प्रमुख उद्देश्य था। तो आस्टिन का प्रमुख उद्देश्य जो था परंपरा पर कानून की श्रेष्ठता की स्थापना। आस्टिन का जो है प्रमुख उद्देश्य परंपरा पर कानून की श्रेष्ठता की स्थापना। क्वेश्चन नंबर एट, आस्टिन के अनुसार उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश ही क्या होता है? तो कानून, कानून होता है। आस्टिन के द्वारा जो कहा गया है उच्चतर द्वारा निम्नतर को दिया गया आदेश ही कानून होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सोशलिज्म शब्द की उत्पत्ति हुई। तो सोशलिज्म शब्द की उत्पत्ति जो है किस शब्द से हुई है? तो सोसियस, सोसियस शब्द से सोशलिज्म शब्द की उत्पत्ति हुई है।
क्वेश्चन नंबर टेन, लेडलर ने किसे पहला महत्वपूर्ण समाजवादी विचारक कहा है? तो नायल बाबेक को। लेडलर ने नायल बाबेक को पहला महत्वपूर्ण समाजवादी विचारक कहा है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, मार्क्स स्थापित करना चाहता था। तो मार्क्स जो है सर्वहारा वर्ग की तानाशाह, सर्वहारा वर्ग की तानाशाही स्थापित करना चाहता था Marx. Question number twelve, Marx का अंतिम उद्देश्य था। तो मार्क्स का अंतिम उद्देश्य जो है राज्य व वर्ग विहीन समाज की स्थापना करना मार्क्स का अंतिम उद्देश्य था। निम्नलिखित में कौन सा कथन मार्क्सवादियों का है? तो राज्य शोषण का एक यंत्र है। राज्य जो है शोषण का एक यंत्र है, ये कथन जो है मार्क्सवादियों का है। किसी भी राजनीतिक व्यवस्था के समझने हेतु आवश्यक है तो राजनीतिक संस्कृति को समझना। किसी भी राजनीतिक व्यवस्था के समझने के लिए राजनीतिक संस्कृति को समझना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राजनीति संस्कृति कैसा विषय है? तो व्यक्तिपरक विषय है। राजनीतिक संस्कृति जो है व्यक्तिपरक विषय है। व्यक्तिगत अभिमुखन, इंडिविजुअल ओरिएंटेशन किसे कहा जा सकता है? तो राजनीति संस्कृति को। व्यक्तिगत अभिमुखन किसे कहा जा सकता है? तो राजनीतिक संस्कृति को कहा जा सकता है। लोक कल्याणकारी राज्य के प्रमुख कार्य हैं। तो लोक कल्याणकारी राज्य के प्रमुख कार्य हैं, उसमें तीन कार्य मैं आपको बताने वाला हूँ। आंतरिक सुव्यवस्था, आंतरिक सुव्यवस्था जो है लोक कल्याणकारी राज्य के प्रमुख कार्य है। दूसरा विदेशी आक्रमणों से रक्षा, और तीसरा जो है शिक्षा तथा स्वास्थ्य संबंधी कार्य। ये सब जो है लोक कल्याणकारी राज्य के प्रमुख कार्य हैं। जिस राज्य में न्याय नहीं होता वह राज्य बहुत शीघ्र नष्ट हो जाता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन जो है कौटिल्य का है। कौटिल्य का कथन है, वह राज्य बहुत जल्द नष्ट हो जाता है जो न्याय नहीं होता। जिस राज्य में न्याय नहीं होता वह राज्य बहुत शीघ्र नष्ट हो जाता है। स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी वर्णपूरक है, किसने कहा था? तो लास्की ने कहा था। लास्की ने कहा था स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी वर्णपूरक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आस्टिन द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या था? तो लेवियाथन। लेवियाथन पुस्तक जो है आस्टिन द्वारा लिखा गया है।
कानून संप्रभु की आज्ञा है, यह किसने कहा? तो ये जो है आस्टिन ने कहा। आस्टिन ने कहा है कानून जो है सर्वप्रभु की आज्ञा है। क्वेश्चन नंबर 22, कानूनी संप्रभु को किसके सामने झुकना पड़ता है? तो राजनीतिक संप्रभु के सामने झुकना पड़ता है। कानूनी संप्रभुता को किसके सामने झुकना पड़ता है? तो इसका आंसर है राजनीतिक संप्रभु के सामने झुकना पड़ता है। अरस्तु की पुस्तक का नाम है तो पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स जो है अरस्तु की पुस्तक है। क्वेश्चन नंबर 24, भारत में वयस्क मताधिकार हेतु न्यूनतम आयु सीमा बताइए। तो 18 वर्ष। भारत में जो है मताधिकार मतलब कि वोट देने के लिए न्यूनतम आयु सीमा जो है 18 वर्ष होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 25, धर्मनिरपेक्षता का आधार है मानववाद। धर्मनिरपेक्षता का आधार क्या है? तो मानववाद है। क्वेश्चन नंबर 26, धर्मनिरपेक्ष शब्द का सर्वप्रथम कब प्रयोग किया गया? तो 1851 ईस्वी में। धर्मनिरपेक्ष शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है 1851 ईस्वी में किया गया। क्वेश्चन नंबर 27, भारतीय संविधान कैसा है? तो धर्मनिरपेक्ष है। भारतीय संविधान जो है धर्मनिरपेक्ष है। धर्मनिरपेक्ष का मतलब कोई भी धर्म, किसी भी धर्म को नीचे या मतलब कि एक दूसरे से ऊपर का दर्जा नहीं दिया सकता। सभी धर्म के लोग जो हैं एक दूसरे के समान हैं, बराबर हैं। और कोई भी धर्म खास मतलब कि खास कोई धर्म को बड़ा या किसी को छोटा, नीचे ऊपर नहीं कहा जा सकता। और सभी धर्म के लिए कानून जो है बराबर है, इसी को धर्मनिरपेक्ष कहते हैं। तो हमारा भारत देश जो है धर्मनिरपेक्ष है। क्वेश्चन नंबर 28, इंग्लैंड का राजा किस तरह का संप्रभु है? तो इंग्लैंड का राजा जो है नाम मात्र का संप्रभु है। इंग्लैंड का राजा जो है नाम मात्र का संप्रभु है। किसने राज्य को साध्य माना है? तो आदर्शवादियों ने, आदर्शवादियों ने राज्य को साध्य माना है। भारत एक संप्रभु राज्य हुआ। भारत जो है संप्रभु कब हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को। भारत जो है 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्र हुआ और 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू किया गया, जिसके अनुसार भारत देश जो है एक लोकतांत्रिक संप्रभु तथा गणतंत्र देश घोषित किया गया 26 जनवरी 1950 को।
क्वेश्चन नंबर 31, दबाव समूहों को किन नामों से पुकारा जाता है? तो इसका कुछ नाम मैं बताने वाला हूँ, अगर ऑप्शन में ये तीनों में से कोई दिया रहेगा तो आप टिक लगा देना। दबाव समूहों को किन नामों से पुकारा जाता है? तो पहला नाम हित समूह, और दूसरा नाम राजनीतिक गुट, और तीसरा नाम जो है प्रकोष्ठ या लॉबी। ये तीनों नाम से दबाव समूह को पुकारा जाता है। क्वेश्चन नंबर 32, इनमें कौन निर्वाचन में भाग नहीं लेते? तो दबाव समूह जो है निर्वाचन में भाग नहीं लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 33, आधुनिक युग में संप्रभुता शब्द का प्रयोग सबसे पहले किस दार्शनिक ने किया? तो बोदा। बोदा मतलब एक दार्शनिक था। तो आधुनिक युग में संप्रभुता शब्द का प्रयोग सबसे पहले बोदा ने किया। क्वेश्चन नंबर 34, लोकतंत्र के कितने रूप हैं? तो लोकतंत्र के जो है दो रूप हैं, और पहला, पहला रूप जो है विशुद्ध या प्रत्यक्ष लोकतंत्र। पहला रूप जो है विशुद्ध या प्रत्यक्ष लोकतंत्र, और दूसरा जो है, दूसरा रूप जो है प्रतिनिधि सत्तात्मक या अप्रत्यक्ष, इसी को अप्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं। तो लोकतंत्र के कितने रूप हैं? तो दो रूप हैं। क्वेश्चन नंबर 35, लोकतंत्र दुष्टों का कुलीन तंत्र है, यह कथन है। तो यह कथन किसका है? तो टेलीरेंड का। टेलीरेंड का कथन है, लोकतंत्र जो है दुष्टों का कुलीन तंत्र है। सर्वोत्तम शासन व्यवस्था है, तो लोकतंत्र, इसका आंसर होगा लोकतंत्र। सर्वोत्तम शासन व्यवस्था है, इसका आंसर जो लोकतंत्र होगा। क्वेश्चन नंबर 37, भारत ने संसदीय शासन प्रणाली का नमूना किस देश से ग्रहण किया है? तो इंग्लैंड से। भारत ने संसदीय शासन प्रणाली का नमूना जो है इंग्लैंड से ग्रहण किया है। डेमोक्रेसी शब्द की उत्पत्ति हुई है किस शब्द से? तो ग्रीक शब्द से। डेमोक्रेसी शब्द की उत्पत्ति जो है ग्रीक शब्द से हुई है। Question number 39, communist manifesto पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर होगा Marx, Karl Marx. Communist manifesto पुस्तक जो है कार्ल मार्क्स ने लिखी है। क्वेश्चन नंबर 40, किसने कहा है कि राजनीतिक विज्ञान नीति विज्ञान है? तो लॉस्की ने कहा है। लॉस्की ने कहा है राजनीतिक विज्ञान नीति विज्ञान है। क्वेश्चन नंबर 41, किसने कहा जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं है? तो जॉन लॉक। जॉन लॉक ने कहा है जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं है।
क्वेश्चन नंबर 42, किसने कहा है कि दबाव समूह अज्ञात साम्राज्य है? तो फाइनर ने, फाइनर ने कहा है दबाव समूह अज्ञात साम्राज्य है। अमेरिका में किसने दास प्रथा का अंत कर दिया? तो अमेरिका में अब्राहम लिंकन ने दास प्रथा का अंत किया। अब्राहम लिंकन ने अमेरिका में दास प्रथा का अंत किया। ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स ग्रंथ की रचना किसने की? तो H J Laski, H J Laski ने ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स ग्रंथ की रचना की है। क्वेश्चन नंबर 45, प्रजातंत्र शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो इसका आंसर होगा डीमोस। प्रजातंत्र शब्द की उत्पत्ति जो है डीमोस शब्द से हुई है। क्वेश्चन नंबर 46, राजनीति विज्ञान का जनक कौन है? तो अरस्तु। राजनीति विज्ञान का जनक अरस्तु को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 47, सकारात्मक स्वतंत्रता के प्रतिपादक कौन है? तो जे एस मिल। सकारात्मक स्वतंत्रता के प्रतिपादक कौन है? तो जे एस मिल। और अगर पूछ देगा नकारात्मक स्वतंत्रता के प्रतिपादक कौन है, तो इसका आंसर होगा बेंथम। अगर पूछेगा सकारात्मक स्वतंत्रता के प्रतिपादक तो जे एस मिल, और नकारात्मक स्वतंत्रता के प्रतिपादक तो बेंथम होगा। ध्यान से आंसर में टिक लगाना, उल्टा पुल्टा टिक मत लगा लेना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 49, स्वतंत्रता का अर्थ बंधनों का अभाव है, यह किसने कहा? तो हॉब्स, हॉब्स ने कहा है। स्वतंत्रता का अर्थ बंधनों का अभाव है, यह किसने कहा है? तो हॉब्स ने कहा है। Question number 50, the spirit of laws किसने लिखा है? तो Montesquieu. The spirit of laws किसने लिखा है? तो मॉन्टेस्क्यू, मॉन्टेस्क्यू ने लिखा है। दास कैपिटल किसके द्वारा लिखी गई है? तो कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखी गई है। दास कैपिटल पुस्तक जो है कार्ल मार्क्स के द्वारा लिखी गई है। मैं जितना क्वेश्चन बताया हूँ वो सभी आपको याद रखना है, तभी आप अच्छे अंक अर्जित कर पाइएगा इस एग्जाम में। तो अब मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।